हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आज हम बात करेंगे कि क्या मोबाइल फोन से कैंसर होता है, do mobile phones cause cancer. क्यों? क्योंकि एक विस्तृत स्टडी पब्लिश हुआ है कि यह मीथ है या रियलिटी है कि मोबाइल फोन से कैंसर होता है। क्लियर? अब बहुत सारे स्टडी है बहुत सारे कंट्री में कि मोबाइल फोन से कैंसर होता है या नहीं होता है। कुछ लोग बोलते हैं होता है, कुछ लोग बोलते हैं नहीं होता है। तो इसका एक विस्तृत अध्ययन किया गया, लगभग 5000 स्टडी को एनालाइज किया गया है डब्ल्यू एच ओ के निगरानी में। अब उसका क्या कंक्लूजन है और उस कंक्लूजन का क्या आधार है? अगर मोबाइल फोन से कैंसर होता है तो क्यों होता है, नहीं होता है तो क्यों होता है, ये सारे चीज अभी हम समझने का प्रयास करते हैं। चलिए शुरू करते हैं न्यूज से। डब्ल्यू एच ओ के निगरानी में डब्ल्यू एच ओ कमीशन किया इस स्टडी को, और जो पब्लिश हुआ है इन्वायरमेंटल इंटरनेशनल में, बहुत प्रतिष्ठित यह पब्लिकेशन है। इसमें एक कंप्रहेंसिव एविडेंस दिया गया है, एक विस्तृत साबुत एविडेंस प्रस्तुत किया गया है कि मोबाइल फोन से कैंसर नहीं होता है। यह स्टडी को लीड किए हैं इसको, अ, मार्क इल्डवुड, जो यूनिवर्सिटी है ऑकलैंड, उन्होंने लगभग 5000 स्टडी को रिव्यू किया और उ-, वो उनका निष्कर्ष है कि no increase risk for, increase risk for brain cancer, brain cancer नहीं होता है मोबाइल फोन चलाने से, है ना। 10 साल तक अगर कोई मोबाइल फोन भी कंटिन्यू चलाए तो उनको ब्रेन कैंसर नहीं होता है। क्लियर? अब हम आते हैं कि ये स्टडी कैसे कंडक्ट किया गया, क्या-क्या इस स्टडी में किया गया कि हम इसे कंप्रहेंसिव स्टडी बोल रहे हैं। उसके बाद में हम देखेंगे कि क्यों, क्यों नहीं होता है। क्लियर? चलिए सबसे पहले देखते हैं कि हाउ अबाउट द स्टडी। देखिए इस स्टडी का फोकस पर ध्यान दीजिए और स्केल देखिए क्या है। इस स्टडी का स्केल है ओवर 5000 स्टडी, यानी लगभग 5000 से ज्यादा स्टडी को यह एनालाइज किया है जो विभिन्न कंट्री में है। उसमें से 63 स्टडी जो 22 कंट्री में किए गए थे उनको मोस्टली रेलेवेंट पाया गया है इस एनालिसिस के लिए, यानी इनका कुछ विस्तृत जो स्टडी था 63 स्टडी, या पांचों हजार को किया गया लेकिन 63 स्टडी को किया गया है। और इस स्टडी में मेनली एनालाइज किया गया है, अ, मेनली कैंसर, ब्रेन कैंसर को, जो 3 टाइप के हैं इंक्लूडिंग चिल्ड्रेन आल्सो, जिसमें पिट्यूटरी ग्लैंड कैंसर है, सैलिवरी ग्लैंड कैंसर है और ल्यूकेमियाज है, माने विभिन्न तरह के ब्लड कैंसर है।
क्लियर। अब इसमें इस स्टडी में क्या फाइंड किया गया, क्या मिला? इस स्टडी में निष्कर्ष निकला कि no increase risk for brain cancer, यानी Brain cancer नहीं होता है मोबाइल फोन यूज करने से। यानी कोई एविडेंस नहीं मिला इनको कि कैंसर रिस्क है। कोई ब्रॉडकास्टिंग ट्रांसमीटर, मोबाइल भी उसी तरह चलता है, ट्रांसमिट करता है वेव को, या बेस स्टेशन से, जैसे टावर होता है, टावर के नज़दीक ऐसा भी मिथ है कि घर बनाने से वहाँ कैंसर हो जाता है, चूंकि यहाँ से रेडिएशन वगैरह चलते रहते हैं, ऐसा भी कुछ एविडेंस नहीं मिला। क्लियर। अब देखिए, या पिट्यूटरी ग्लैंड या कैंसर, देखिए एक यहाँ यहीं पे फोन सटा के लोग बात करता है, यहीं पे होता है पिट्यूटरी ग्लैंड, इसका थोड़ा सा बड़ा चित्र है, तो यहाँ कैंसर नॉर्मली बताया जाता है कैंसर हो जाता है। या सालिवरा ग्लैंड, सालिवरी ग्लैंड यानी या सालिवरी ग्लैंड तीनों मिलके सालिवरी ग्लैंड बोलते हैं, जो कि सलाइवा लार वगैरह निकालते हैं, जो हमारे भोजन को गट के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ भी, यहाँ भी कैंसर हो सकता है, यहाँ भी कैंसर, कैंसर क्या, वहाँ का सेल ट्यूमर में तब्दील हो जाता है, यानी मैलिग्नेंट हो जाते हैं। क्लियर। तो ऐसा कुछ नहीं मिला है। अब हम आते हैं, देखते हैं कि ऐसा क्यों, ऐसा क्यों मोबाइल फोन क्यों कैंसर नहीं होता। सब इसको समझने से पहले थोड़ा सा हम समझेंगे कि मोबाइल फोन कैसे काम करता है। मोबाइल फोन क्या है, एक wireless technology है, इसमें वायर नहीं होता है। कम्युनिकेशन दो तरह का होता है, एक वायर होता है और एक वायरलेस होता है। चलिए, तो मोबाइल फोन किस कैटेगरी में आते हैं? wireless technology के कैटेगरी में आते हैं। या जितने भी मोबाइल फोन है या जो भी wireless technology है, यह सिग्नल को एक्सचेंज करने के लिए यानी बातचीत करने के लिए, यूज करने के लिए रेडियो फ्रीक्वेंसी वेव यूज करते हैं, आरएफ यूज करते हैं, रेडियो फ्रीक्वेंसी वेव। और रेडियो फ्रीक्वेंसी वेव क्या है, एक electromagnetic spectrum का एक वेव है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का एक प्रकार है, है ना। अब इसमें जो एनर्जी होता है, जो हर वेव में अपना एनर्जी होता है, वह बड़ा कम होता है। और दूसरी बात कि यह जो RF वेव है, रेडियो फ्रीक्वेंसी वेव है, अब मोबाइल रेडिएशन की बात करते हैं, मोबाइल रेडिएशन, मोबाइल रेडिएशन से रेडियो फ्रीक्वेंसी वेव निकलता है। अब रेडियो फ्रीक्वेंसी वेव जो है एक non-ionizing radiation है, मीन्स आयनीकृत नहीं है, इसमें आयन नहीं बनाता है, मीन्स बहुत कम एनर्जी होता है। अब कम एनर्जी है तो क्या होगा, बॉडी, बॉडी पार्ट को क्या होता है, सेल को गर्म नहीं करेगा, जिसके कारण सेल को या हार्म, सेल को हार्म नहीं पहुंचाएगा, यानी बॉडी के लिए नुकसान नहीं है, मीन्स क्या, डीएनए को डैमेज नहीं करेगा। अब अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि रेडियो फ्रीक्वेंसी वेव का ये electromagnetic spectrum का एक प्रकार है रेडियो फ्रीक्वेंसी वेव, जो नॉन आयोनाइजिंग है। तो क्या रेडियो फ्रीक्वेंसी electromagnetic spectrum में Ionizing radiation भी होते हैं? हाँ होते हैं।
रेडियो फ्रीक्वेंसी वेव में भी Ionizing radiation होते हैं, क्लियर, जो कि हीट करते हैं बॉडी टिश्यू को और डैमेज कर देते हैं सेल को, या नहीं करते हैं, आयोनाइज नॉन आयोनाइजिंग नहीं करते हैं, लेकिन आयोनाइजिंग क्या करते हैं, जैसे एक्सरे हो गया, एक्सरे आप लोग कराने जाते होते हैं, गामा रेज हो गया जो नॉर्मली कीमोथेरेपी में यूज करते हैं, यूवी रे हो गया, जैसे बोले अल्ट्रा वायलेट रे, आप ज़्यादा एक्सपोजर धूप में रखेंगे तो यह रे हानिकारक कर देगा। इसमें बहुत एनर्जी होते हैं जो कि डीएनए को भी डैमेज कर सकते हैं और कैंसर भी हो सकता है। लेकिन यह जो है नॉन आयोनाइजिंग है, यानी नॉन आयनीकृत रेडिएशन है, इसीलिए इससे ह्यूमन बॉडी को कोई नुकसान नहीं पहुंचता, ऐसा स्टडी में बताया गया है या कॉज दिया गया है, है ना। देखिए ये है electromagnetic spectrum, ध्यान दीजिएगा, यह है वेवलेंथ, ये पार्ट है रेडियो वेव, इसी पार्ट का इस्तेमाल हम लोग करते हैं वायरलेस में, ध्यान दीजिएगा, जिसमें wireless technology, जिसमें मोबाइल फोन भी आता है। देखिए इसमें फ्रीक्वेंसी बहुत कम है, फ्रीक्वेंसी मीन्स जो इस तरह का है ना, इस तरह का कम है, लेकिन वेवलेंथ बड़ा है, तो वेवलेंथ बड़ा है, फ्रीक्वेंसी कम है, फ्रीक्वेंसी मीन्स एनर्जी, एनर्जी बहुत कम है, एनर्जी कम है, इसीलिए ह्यूमन बॉडी को इतना इसके पास एनर्जी नहीं है कि ह्यूमन बॉडी को यह प्रभावित कर दे, डैमेज कर दे। जबकि और वेव जैसे धीरे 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 बढ़ेंगे, जैसे यूवी है, एक्सरे है, गामा रे है, देखिए इसमें कितना फ्रीक्वेंसी है, यह आपके डीएनए सेल को डैमेज कर सकता है। लेकिन अगर यह सारे वेव यूज किए होते हैं मोबाइल फोन में या कोई Technology में, तो यह स्टडी बोलता कि हाँ इससे कैंसर हो सकता है, लेकिन यह केवल रेडियो फ्रीक्वेंसी वेव यूज करता है, है ना, जिसमें फ्रीक्वेंसी बहुत कम होते हैं। देख रहे हैं यार थ्री हर्टेज, तीस हर्ट, गीगा हर्टेज, और इधर देखिए कितना फ्रीक्वेंसी बढ़ा, फ्रीक्वेंसी मीन्स एनर्जी, पावर, तो इसीलिए इससे कैंसर नहीं हो सकता। क्लियर। अब हम आते हैं कि साइंटिफिक कॉन्सेंसस इसका क्या है, माने साइंटिस्ट लोगों का क्या मत है। यह जो साइंटिफिक एविडेंस है, जो प्रूफ है, ये स्ट्रांगली सपोर्ट करते हैं कि रेडियो वेव जो मोबाइल या मोबाइल या wireless technology से निकलता है उसमें इतना एनर्जी नहीं होता, do not have enough energy जो कि डैमेज कर सके बॉडी को। लेकिन यहाँ पे क्या है, एक फिलोसॉफिकल चैलेंज है। इतना होने के बावजूद भी कोई कुछ ऑर्गेनाइजेशन है जो ऑफिशियल स्टैंड नहीं लेते हैं कि safety of radio frequency wave. क्यों? क्योंकि अभी तक कुछ इस तरह का प्रूफ नहीं हुआ निगेटिव, इसका इसका कोई निगेटिव, जैसे इसको नहीं समझने के लिए मान लीजिए कि गॉड, एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, भगवान है। अब कोई बोलता है कि भगवान है, लेकिन भगवान को कोई प्रूफ नहीं करता, मीन्स क्या भगवान नहीं है? या अगर अगर फिलोसॉफिकल डिबेट में क्या आएगा, प्रूविंग और नॉन प्रूविंग, भगवान है या भगवान नहीं है, इसका कोई प्रूफ नहीं है।
Science के व्यू में बोलना है, स्पिरिचुअलिटी के व्यू में नहीं। तो यह फिलोसफिकल डिबेट चलता रहेगा, लेकिन साइंटिफिक बात करें तो यह मोबाइल फोन से कैंसर नहीं होता। मीन्स ये सारी बातों को छोड़ के अगर कंक्लूजन पे आए तो कंक्लूजन क्या करता है, जितने भी डाटा है 5000 स्टडी का डाटा कंसिस्टेंटली शो कर रहे हैं, बताते हैं कि मोबाइल फोन या कोई wireless technology ह्यूमन हेल्थ के लिए सेफ है, सुरक्षित है, मीन्स इससे कैंसर नहीं होता है। क्लियर? सो अब आप समझ गए कि मोबाइल फोन से कैंसर होता है या नहीं, नहीं होता है, क्यों नहीं होता है ये भी हम डिस्कस कर लिए। इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल TiwariGeneralStudy से आपको मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा और उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर इंफॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कोई डाउट हो तो कमेंट में जरूर बताइएगा। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.